4GSCHOOL के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। सातवीं जमात उर्दू बाल भारती, सबक नंबर बारह, Mirch naama। इस सबक की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल 4GSCHOOL को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस करते वक्त आपको तीन बेल नजर आएगी, जिसमें से ऑल पर प्रेस करें सबसे ऊपर की, तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी। और अगर आप चाहे तो इसकी डिस्क्रिप्शन में भी हमने इस वीडियो की लिंक दी है, आप वहां से भी उसे देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम इस Mirch naama के सवाल जवाब हल करेंगे, तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। सबक नंबर बारह, Mirch naama। इसके मुसन्निफ़ हैं ख्वाजा हसन निज़ामी। एक जुमले में जवाब लिखिए। ख्वाजा हसन निज़ामी का असल नाम क्या था? जवाब, ख्वाजा हसन निज़ामी का असल नाम अली हसन था। सवाल नंबर दो, ख्वाजा हसन निज़ामी का कौन सा अखबार आखिर वक्त तक जारी रहा? जवाब, मुनादी ये अखबार आखिरी वक्त तक जारी रहा। सवाल नंबर तीन, ख्वाजा हसन निज़ामी की मशहूर किताबों के नाम लिखिए। जवाब, गदर के अफसाने, गुदगुदियाँ और सिपारे दिल ख्वाजा हसन निज़ामी की मशहूर किताबें हैं। सवाल नंबर चार, ख्वाजा साहब के तर्ज तहरीर की खसूसियत बयान कीजिए। जवाब, ख्वाजा साहब का तर्ज तहरीर पुरअसर, दिलचस्प और आसान है। सवाल नंबर पाँच, दिल्ली में किस जगह की लाल मिर्चें मशहूर थीं? जवाब, दिल्ली में पुराने किले की मिर्चें मशहूर थीं। सवाल नंबर छः, हरे पौधों में लाल मिर्चें कैसी मालूम होती हैं? जवाब, हरे पौधों में लाल मिर्चें ऐसी मालूम होती हैं जैसे सब्ज सैटिन में लाल लाल फूल या रोशनी के सब्ज झाड़ में सुर्ख रंग की खल में लटका करती हैं। अगला सवाल है सवाल नंबर सात, दिल्ली वाले हरे मिर्चों को कैसे इस्तेमाल करते हैं? जवाब, दिल्ली वाले हरी मिर्चों को रूखी खाते हैं या कतर कर कचूमर बनाते हैं या अचार में डालते हैं। सवाल नंबर आठ, मिर्चों को कैसे सुखाया जाता है? जवाब, मिर्चों को डोरों पे पुरोकर हार बनाकर या यूं ही छतों और ज़मीन पर फैलाकर सुखाते हैं। सवाल नंबर नौ, मिर्च के बीजों की शक्ल कैसी होती है? जवाब, मिर्च के बीजों की शक्ल जर्द गोल गोल सोने की गिनियों की सी होती है। सवाल नंबर दस, मुसन्निफ ने लाल मिर्च को इंसानी जिस्म के किन आज़ा के लिए मुज़िर बताया है? जवाब, मुसन्निफ ने लाल मिर्च को इंसानी जिस्म के मैदा, जिगर, मसाना और दिलो दिमाग जैसे आज़ा के लिए मुज़िर बताया है। सवाल नंबर ग्यारह है, मुसन्निफ ने क्या अहद किया है? जवाब, मुसन्निफ ने अहद किया है कि खुदा ने चाहा तो वो मिर्च को कभी मुंह नहीं लगाएगा। सवाल नंबर बारह, मुसन्निफ ने Mirch naama क्यों लिखा? जवाब, मुसन्निफ और मिर्च का बरसों का साथ था और अब मुसन्निफ ने मिर्च का इस्तेमाल तर्क कर दिया था। वो नहीं चाहता था कि मिर्च इसे बेवफा कहे, इसलिए उसकी याद में मुसन्निफ ने Mirch naama लिखा।
मुख्तसर जवाब लिखिए। पहला सवाल है, मुसन्निफ़ ने मिर्च की खाल की क्या खूबियाँ बयान की हैं? जवाब, सुखाने के बाद मिर्च के रंग और रोगन में कोई फ़र्क नहीं आता है, वो सूख कर मुरझा जाती है, मगर चेहरा वैसा ही लाल दमका करता है। खाल में एक तरह की चमक और शफाफी पैदा हो जाती है, इस शफाफी की वजह से इसके अंदर के बीज नज़र आने लगते हैं। सवाल नंबर दो है, मुसन्निफ़ ने यह क्यों कहा है कि मिर्च खाने की चीज़ नहीं है? जवाब, मिर्च की रंगत में बड़ी दिलकशी होती है, सब्ज़ पौधों पर सुर्ख सुर्ख मिर्चें बहुत खूबसूरत मालूम होती हैं, लेकिन वो सेहत के लिए मुज़िर होती है। इनके इस्तेमाल से मैदा, जिगर, मसाना और दिलो दिमाग पर बुरा असर पड़ता है। इसलिए मुसन्निफ़ ने कहा कि इसकी खूबसूरती से लुत्फ़अंदोज़ होने में कोई हर्ज नहीं, मगर इसे खाने से गुरेज़ करना चाहिए क्योंकि वो खाने की चीज़ नहीं है। जोड़ियाँ लगाइए, अलिफ और बे, दिल्ली पुराने किले की मिर्चें, दक्कन मिर्चों की ज़्यादती, खल में रोशनी के सब्ज़ झाड़, सब्ज़ सैटिन, लाल लाल फूल, शफाफी, मिर्च की खाल। इस सबक से हम माने रंग की जोड़ियाँ तलाश करके लिखिए, जैसे सियाह काला, लाल सुर्ख, पीला जर्द, सब्ज हरा। सही मुतबादिल चुनकर जुमले मुकम्मल कीजिए। खेती क्यारी का नक्शा किले के करीब बिल्कुल मिट गया। सालन की लाल लाल रंगत की तारीफ की जाती है। लाल मिर्च का पौधा डेढ़ दो फीट ऊंचा होता है। मिर्च के पेट में बीज होते हैं। ये सालन है या मिर्चों का अचार। सबक से मुंदरजा ज़ैल के हम माने फ़िक्रे तलाश करके इन्हें अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। मुंह जलना यानी मुंह में आग लगना। कौरमा खाते ही नसीम के मुंह में आग लग गई। शक्लें बनाना, नीली पीली शक्ल बनाना। रिदा को जब भी गुस्सा आए नीली पीली शक्लें बनाती है। आखिर तक यानी मरते दम तक। अल्लाह हमें मरते दम तक किसी का मोहताज ना बनाए। चेहरा चमकना, चेहरा दमकना। बावजू रहने से चेहरा दमकता है। फैसला कर लेना यानी अहद कर लेना। मैंने अहद कर लिया है कि इस साल आमदनी में बचत मुमकिन है। आंखों से पानी निकलना, आंखें पानी में डूबना। मासूम बच्चे की भूख देखकर मेरी आंखें पानी में डूब गई। मुसन्निफ़ के मुंदरजा ज़ैल जुमलों की वजाहत अपने अल्फाज में कीजिए। ये सालन है या मिर्चों का अचार? वजाहत, सालन में इतनी ज़्यादा मिर्चें पड़ती हैं और सालन इस कदर तेज़ होता है कि खाने वाला ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि ये सालन है या मिर्चों का अचार। मगर दिल्ली इलाही तेरी पनाह। कहीं लोग सिरे से मिर्च खाते ही नहीं और कहीं काली मिर्चों का रिवाज है, मगर दिल्ली के लोग इतनी ज़्यादा मिर्चें खाने के आदी हैं कि इनको सा, इनके सालन को चखते ही आदमी अल्लाह की पनाह मांगता है, यानी इनके सालन इतने ज़्यादा तेज़ होते हैं।
खबर नहीं मिर्च में ये जवानी कहाँ से आ जाती है। मिर्च की सुर्खी को मुसन्निफ़ ने जवानी की सुर्खी से ताबीर किया है। चूँकि जवानी के आलम में चेहरे पर निखार होता है, गालों से लाली छलकती है, इसलिए मुसन्निफ़ कहता है कि न जाने मिर्च में ये जवानी कहाँ से आ जाती है कि हमा वक्त सुर्खी नज़र आती है। फिर क्या मजाल जो धूप से इनके रंग और रोगन में फ़र्क आता हो। जवाब, मिर्च को सुखाने के बाद भी इसका रंग लाल ही रहता है, हालांकि धूप की शिद्दत में इसकी रंगत को झुलस जाना चाहिए, मगर वो सुर्खी दिखाई देती है, इसके रंग और रोगन में कोई फ़र्क नहीं आता है। सवाल नंबर पाँच, खुदा ने चाहा तो इस फितनी को कभी मुंह ना लगाऊंगा। जवाब, मुसन्निफ़ मिर्चें खाने का आदी रहा है, मगर इसके आहिस्ता आहिस्ता होने वाले मुज़िर असरात से मुतासिर होकर इसने अहद कर लिया है कि अब वो इस ख़राबी पैदा करने वाली शय का इस्तेमाल बिल्कुल तर्क कर देगा। बोलचाल, ज़ैल में दिए हुए सबक के अल्फाज और मुहावरों को सही व मानी मफहूम के साथ सामने तहरीर कीजिए। मिसाल, बुरा कहना, नाम धरना, बद्दुआ यानी खुदा की मार, गुस्से में आना, पारा चढ़ना, गला पकड़ना, टेटुआ लेना, बगावत करना, सर उठाना, परेशान करना, दीख करना और मुतवज्जे होना यानी रुजू करना। लफ्ज़ों का खेल, ज़ैल में दिए हुए लफ्ज़ों के हुर्फ को उलट पलट कर कौस के सामने दिए हुए लफ्ज़ों के हम मानी लफ्ज़ हमें बनाना है। यहाँ पर शकरा दिया हुआ है तो हमें बनाना है शुक्र अदा करने वाला, यानी हमने बनाया शाकिर। रेशा, और हमें इससे बनाना है गुड़ी या शक्कर की चाशनी, शीरा। अचार, मवेशियों की ग़िज़ा यानी चारा। कोची, एक फल बनाना है चीकू। बर्फ़ी, और इससे हमें बनाना है धोखे के अल्फाज यानी फरेब। सौदा, जुनूबी हिंद का एक पकवान बनाना है डोसा। यहाँ इस सबक के सवाल जवाब मुकम्मल होते हैं। अगले सबक की वीडियो के लिए हमारे चैनल 4GSCHOOL को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन में सबसे ऊपर की बेल ऑल पर प्रेस करें, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों सहेलियों के साथ शेयर ज़रूर करें।